आप कहते हो साथ कोरोना की वज़े से गाडियां बन हैं आपने सारा ट्रांस्पोर्ट सेक्टर खोल दिया जितने भी देश के अंदर ट्रांस्पोर्टेशन हैं चाहे वो बस का ट्रांस्पोर्ट हो चाहे वो एरवेज हो चाहे वो निजी गाडियां हो सब को आपने खोल दिय या विदावट किसी फ्रिक्वेंट्ली आप आओ जाओ कोई दिक्कत नहीं उससे को नहीं फैरदा आप इंडियन रेलवे को को नाम पे बंद की हो ऐसा नहीं को नाम पे नहीं बंद की हैं यह उन 150 गाड़ियों का टाइम अर्जेस्ट करने के लिए उनका अच्छा टाइम का सिग्नल क्लियर होना लाइन क्लियर 200 गिलोमेटर भूनी चाहिए तो वह टाइम टेबल चुकि इंडियन रेलवे इतना बाव सिस्टम है जब हम पहले टाइम टेबल बनाना तब 102 महिना लगता था सिर्फ रिवीव करते थी आज हमें पुरान नया टाइम टेबल बनाना है तो वो काम 3-4 महीने का है इन्होंने उस काम को जुलाई से सुरू किया है और यह दिसंबर तक खतम कर लेगे दिसंबर तक आपकी कोई गाडिया नहीं चले आप इस बात को समझिएगा कोरोना की वज़े से नहीं कोरोना की वज़े से तो मीडिया और टीवी में बताया जा लेकिन अंदर खानों में वो डेड़ सो गाडियां कैसे सक्सेज हों कैसे उनको ज़्यादा पैसेंजर मिलें कैसे प्राइवेट लोग फैदे में जाएं उसका प्लान चले हम लोग बेवकूफ नहीं हम रेलवे बोर्ट की हर एक चार्ट को जामते हैं हम लोगों ने हमारे म इस्टेशन पे AIRF और NRM है कोई ऐसा इस्टेशन नहीं है जहां पे AIRF या उससे एफलेट से यूनियन का प्रतिजिद ना हो कैडर ना हो और उसके साथ काम कर रहे वाले हमारे रेल के साथ ही में ठीक है हो सकता है कि हम 12,26,000 रेल करुचारी इस लड़ाई के लिए बहुत सिटक सुरुक के सिस्टम में जड़े थे हमारे डेली पैसिंजर थे हमारे यूजर थे हमारे वकील थे पेत्रकार थे हमारे प्रदान थे गाओं के वो गरीव जनता थी ट्रेन के जर्णल दिन में बैट करके लखनव जाते थे वहां काम करते थे और साम को आते समय वही रोटी और प्याज खाते थे और स्टेशन के नव का पानी पीते थे और अपने घर में चले आते थे हम उन लोगों को भी सुड़ाई में सामिल करने का काम करेंगे और वह बहुत बड़ा तकता है सरकार की चूले हिल जाएंगी लेकिन उसके लिए हमें अगवाई करना पड़ेगा हमें लोगों को बताना पड़ेगा कि यह पूरे देश के साथ कुछ अक्र हो रहा है यह उन सभ अगर वही काम हमारा विभाग करें एक उदांग देता हुआ एक कंपनी है जो रेल्वे कोच को बनाती है उसका एक लेच्वी कोशेश जिसकी कीमत 6 क्रोड़ रुपए यह सारी बात है जो मैं बोल रहा हूं इस ऑन रिकार्ड है ऑन पेपर है यह सब डाटा आपको मिल घुड़ा होगी अलस घुट छ सुच्शे करोड़ रुपए का देती है włohy है जो रेल कोछ फैक्ट्री है वह एक करोड़ 20 में पिछले फाइनेंसी लेड तक धाई हजार कोच बनाने का टार्गेट था अभी सिर्फ बारा सो कोच बनाने का टार्गेट है यह अपरेल से और जिसमें से पांसो कोच बन चुके अब उनकों को पास कामी नहीं यह सरकार की मनोपॉली है कि हम रेल कोच फैक्ट्री में कोच से भी चलेगा 60 क्रोड में बना के दिया हमारे चितरंजन के साथियों ने उसी कोच को मात्र 6 क्रोड 40 लाग में बना के देने का काम किया हम कहीं अच्छे से काम नहीं कर पा रहे हैं तो आप मुझे ट्रेंड करिए ना आप मुझे ट्रेंग दीजिए मोदी जी सिर्फ लाल क अधनी, तो साथियों ये समय हर एक साथि को जाग्रू करने की, हमने का मामंतरी जी ने का, भी सहारे साथ हजार सदेशनों पे हर सेटेशन पे आयंडिया रेलीमेंट्स्टशं एक कमेटी कट्रण करेगी, रेल बचाओ देश बचाओ, सेफ रेल, सेफ नेशन एक कमेटी बन अब तक इस रेल का मिजी कर नहीं होंगे, ये भरोसा आपको करना हो.